हेलो जोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको ट्रीवियू के बारे में बताने जाए रहा हूँ C-Saut.net Windows Form में तो यहाँ चलते हैं उसके अधि यहाँ पर आपको सर्च करना परेगा आप हरु ऑगस तो सबस्राइब हम पर यहाँ परें इसकुर्फ ट्रैइघ करना पर रहे गया यहाँ घार इसका नाम पर प्रोपारटरीज है और यहाँ पी इवेंट है कि तो सबसे पर यहाँ पर डवल क्लिक करते हैं त्रिवियू में इसके तो यहाँ पर फॉर्म् का यहां पे खुल गया है, उसके बाद अगर preview के बाद में आपको जानना है, यहां पे आप देखिये preview, उसके बाद cursor को यहां पे ले जाईए, उसके बाद इसके बाद में दिया गया है, कि यह सबसे पहले आपता है, system windows form के अंदर आता है, यहां पे, उसके बाद display है, hierarchical correction of level, ज represents by your tree node, तो जो भी represent करता है, यह, वो tree node के द्वारा ही represent करता है, इस तरह का है, तो यहां में सबसे पहले एक को tree node का अप्टेट कर रहे है, इसका नाम देर है tree, उसके बाद यहां पे tree view, वाल ले लिए है, उसके बाद यहां पे notes को add कर रहे है, इसका नाम दे रहे है, इसका विजएल, इस विडियो, इसका नाम दे थी है, तो यहां पे एक को tree view ले रहे है, उसके बाद, उसके notes की zero index पे, notes आगे है, यहां पे zero index, उसके बाद, यहां पे notes को add कर रहे है, dot add, तो zero index पे यहां पे हम add कर रहे है, c, sound, उसके बाद फिर से tree view, उसके बाद notes की zero index पे, इसके बाद zero और zero, एक और यह रहते है, उसके बाद zero और zero, यहां पे notes को add कर रहे है, add method, यहां पे सबसे पहले मैंने visual studio ने दिया, उसके बाद यहां पे visual studio के बाद, यहां पे asp.net, तो यहां पे tree view, dot, यहां पे notes की zero index पे, zero index, उसके बाद यहां पे, dots, dot, add, तो यहां पे यहां पे add कर रहे है, assembly containing iron code, assembly containing iron code, उसके बाद three view, dot, dot, उसके बाद notes के zero index पे, तो यहां पे notes के one index पे, add करें notes को, dot, यहां पे add, so, क्यां पें, add करें, dot, d, ll, आपहे म्मिलोर नोरगस की जो एक पैंट तूए वैंने पैंट मुझात आख नोरगस कैंट पैंट और नापम पैंट जो यहां पे notes को add करेंगे, notes.add, तो यहां पे हम add करें, .exe, उसके बाद यहां पे 3, 2, 1, .notes के 0 इंडेक्स पे, उसके बाद, यहां पे notes, .add, यहां पे 2, 2, 1, .notes के बाद, यहां पे 0 index दाल दे, उसके बाद, यहां पे notes आगया, फिर यहां पे, उसके बाद, यहां पे add method, उसके बाद, यहां पे हम add करें, आई, इ, नूमी, रेंबर, फिर यहां पे preview, . , यहां पे notes के 0 index पे, . , यहां पे notes के, notes के 2 index पे, notes को add करेंगे, notes, .add, तो यहां पे, और 2 index पे यहां पे, यहां पे यहां पे आई, . . . , यहां पे, यहां पे, . , यहां पे, notes के, 0 index पे, उसके बाद, यहां पे, notes के, और 2 index पे, यहां पे add करें, उसके वाद two of notes के zero index पे dot notes dot add add करेंगे आपे i list तो यह एक curve टी create हो गया यहां पर जो zero दीया है वह जीरो इंडेक्स पे यहां पर उसके वाद यहां पर 00 पे है उसके जीरो पर one पर है यहां पर zero one पर इसके बाद यहां पर notes को आड करना यहां पर इसलिए notes को डाल दियें यह index के लिए है ठीक है यह ट्रीव्य में जाएगा काँ भी अब जीरो इंडेक्स पे वन इंडेक्स पे उसके जाद यहाँ पे नोट्स यहाँ पे एड होड़ा है उसी तरह से यहाँ पे ट्रीव्य के जीरो इंडेक्स टू इंडेक्स पे नोट्स एड होगा यहाँ पे कलेक्शन इजड़ी एक्सक्यू तो यहां पर आहले सबसे बहसे सबसे बढ़ा है इसको फ़र यहां पर यहां सबसे बातेब्स के इसको बढ़ करते हैं ते सबसे पहले यहाँ पर इसको डेलिट करें, इसके बाद यहाँ पर इसके साइश को थोड़ा against कर दें हिसको एक्सक्यूट कर रहे है आप दिझे यहाँ पर वीज्च टूडीयो और गया है, यहां पर यह code है, तो सबसे पहले यहां पर visual studio है गया, यहां पर note को add, उसके राधर यहां पर zero index क्या है? मैंने अट किया सीसर्व और 00 इंडेक्स पर क्या है ASP.8 यह डिस्पली होड़ा है उसके बाद यहाँ पर attribute के उसके बाद 0 इंडेक्स पर मैं यह एड किया assembly उसके बाद 01 इंडेक्स पर यहाँ पर add हो रहा है DLM 01 इंडेक्स पर यहां परекस यहां पर कहाँ इस तरह कया एक ही में यह दोनों add हो रहा है उसके बाद इसके बाद ए deben equal ba i unit 2 इंडेक्स पर यहां पर collection add हो रहा है उसके बाद यहां पर i list प्रुख है यहां पर 01 indifferentby Continuing शेख ज़चु अपर ऐ ह translated 02 02 काaway प्रुख है और 02 NOT 0 उसके node 0 के अंदर एक 0 इंडेक्स पे यहाँ पे iList यहाँ पे add अगर आपको यहाँ पे एक ही चीज में एक ही में दोनों को add कर रहा है यहाँ पे तो सिर्फ आपको simple यहाँ पे हटा देना परेगा जैसे यहाँ पे इसको नोट को 0 को हटा देते हैं अब यहाँ पे execute कर रहा है तो यहाँ पे create हो गया उसके राद यहाँ पे देखिए दोनों साथ में आगे है दोनों साथ में इस तरह आगे है क्योंकि यहाँ पे index जो भी है वो दोनों का इस तरह से हम लोग tree create करते हैं code के थुरू यहाँ पे इस तरह code लिखिए उसके अब यहाँ पे tree create हो जाएगा एक और तरीका में आपको दिखाने जा रहा हो tree create करने का तो यहाँ पे director tree create करेंगा यहाँ पे सबसे पहले एक tree tree view यहाँ पे ले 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 लिए यहाँ यहाँ पे drag करती है उसके यहाँ पे simple लगेगे अब ले सकता है एचलिह मैने यह लेकर ले रिया उसका आप लेदौ यहां पर ले सकते यहां पर उसका नाम देते है ऑसटेडियो means आसजितार से यहां पर नाम दें पे संधूर स्न आपए तो यहां पर दिखिए इस तरह का option है कोई भी आप ले सकते हैं यहां पर बोल्ड अटाल दी हैं उसके आप टूल टीप है उसके आप चेक यहां पर इसकी जोड़त नहीं है तो यहां पर दिखिए इस तरह का create हो गया है और इसमें आप चुभी चेटशार करना कीजिए उसके ज़दी कि यहां पर रूट एड़ हो गया अब यहां पर चाइड एड़ करते हैं तो चाइड का यहां पर आपको नाम देना परेगा तो यहां पर इसको select करना परेगा तो यहां पर चाइड में बीस के अंदर आता है य तो यहां पर इसमें कोई जाएंसर नहीं करना है यहां पर C-Surf और आगया उसके रहाँ पर इसको select करते हैं उसके अधा यहां पर इसमें अपर डालते हैं इसपर ASP.net तो यहां पर देखें ASP.net आगया फिर सब्सक्राइड रूट एड़ करना है जिआ से आप रूट को कर सकते हैं कि यहाँ पर आप हम टॉल देते हैं यहाँ पर अआक आशक डी लेग्र को आशकाएब सेन्ग来 करदे हैं धर चार्ड को भी है अटकर सकते हैंuç visit औरμεंग को ESTLxis का we तो दी ऐल एल आता है पिर सब्सक्राइब आपको यहां पर चाइड एड खरना है तो एड कर सकते हैं तो दीरल के बाद यहां पर दॉट एड एकस ए आता है और भी यहां पर color vector जो आपको देट करना है पिर यहां पर एगवार में आप दो रूट भी डाल सकते हैं, इस तरह का option है, यहाँ पर, यह direct है, इसमें थ्वासा zip वो, आपको click करना परेगा, add route, add story, चलिए इसको भी execute करके देख लिए, यहाँ पर एक्सेक्यूट कर रहते हैं, तो यहाँ पर यह पुड़ाना बला है, उसके बाद, यहाँ पर इसको थरह बढ़ा साइज कर देख, इसको साइज को मैंने बढ़ा दिया, फिर से execute कर रहे है, यहाँ दिखे, यह display हो रहा है, इसके यहाँ पर दिखे, इसके दोर के अंदर, एक channel आगए, Asp.net, उसके अधा, Assembly और चायर sushi है, DLR, यह दोनों जूट है, तो इस तरह से आप डेरेक्ट कर चकते हैं, और इसके अधार फीचर्स देखने थिरह थरह हो रहा हो उसके यहाँ पर image, अगर यहाँ पर image को option यहाँ पर नहीं है, इसके यहा इसके आधि यहां से भी आप क्लिक कर सकते हैं, तो एक ट्री के तरह है, यहां पर नोट है, लेफ है इस तरह का है, तो अधर तरीका मैंने आपको यहां पर बताया, कि एक कोडिक के तरह आप डारेक्ट कर सकते हैं, मतलब ट्री आप कर सकते हैं, और यहां पर एक डारेक्ट आ आपको अच्छा लोगा होगा, तो आज की वीडियो में इतना ही, यतने हैं डी वीडियो में डी टॉपी के साथ, थांक्यू